अवसंरचना, प्रणाली, युवा आबादी और मांग को भी रेखांकित किया। प्रधानमंत्री का कहना है कि इस बड़े राहत पैकेज से भारत में लोगों को कामकाज करने की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी और ये कोशिश की जाएगी कि अगले कुछ सालों में भारत अपनी जरूरत की अधिकतर चीजों के लिए खुद पर निर्भर हो। इस हिसाब से अभियान का नाम आत्मनिर्भर भारत अभियान रखा गया। व्यापारिक समुदाय विशेष रूप से आत्मनिर्भर भारत अभियान से लाभान्वित होंगे, क्योंकि भारत में बनी अच्छी गुणवत्ता वाली वस्तुएं बढ़ती अर्थव्यवस्था वाले देशों में बिकेंगी, जिससे कीमतों में कमी आएगी और देश उत्पादों को अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में प्रतिस्पर्धी बनाएगी। इससे अधिक रोजगार के अवसरों का सृजन होगा तथा लोगों में समृद्धि आएगी और उनकी क्रय शक्ति बढ़ेगी। सरकार ने पहले ही कई आयातित मदों जैसे अगरबत्ती, खेल के सामान, टीवी, टेलीफोन, टायर आदि पर प्रतिबंध लगा रखा है, जिन्हें देश में आसानी से उत्पादित किया जा सकता है। सरकार का अनुमान है कि लगभग दस लाख करोड़ रुपए के बराबर के आयातों का स्वदेशी रूप से उत्पादन किया जा सकता है। प्रधानमंत्री ने देश के लोगों से वोकल फॉर लोकल की अपील को आगे बढ़ाने को भी कहा है। देश में माल ढुलाई में अग्रणी रेलवे ने आत्मनिर्भर भारत को परिवहन मुहैया कराने के लिए अनेक कदम उठाए हैं। रेलवे ने पार्सल ट्रेन, किसान ट्रेन चलाने, मालगाड़ियों की तेज आवाजाही, गुड्स शेड का उन्नयन, विभिन्न रेल कार्यालयों में बिजनेस डेवलपमेंट सेल खोला है। ये वस्तुओं की आसान तथा किफायती आवाजाही में सहायता पहुंचाएंगे। वित्त मंत्रालय का कहना है कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत स्पेशल लिक्विडिटी स्कीम ने अच्छी प्रगति की है। ये स्कीम नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों, हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों और मॉनेटरी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए लाई गई। ग्यारह सितंबर तक तो नब्बे करोड़ रुपए के सैंतीस प्रस्तावों को मंजूरी मिल चुकी है। वहीं इस योजना के तहत दस सितंबर तक पच्चीस लाख एम एस एम ई को एक लाख अठारह हजार करोड़ रुपए का कर्ज वितरित किया जा चुका है। कोविड उन्नीस के प्रसार को रोकने के लिए लागू लॉकडाउन से एम एस एम ई इकाइयां प्रभावित हुई हैं। ये योजना वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा मई में घोषित बीस लाख करोड़ रुपए के आत्मनिर्भर भारत अभियान पैकेज का सबसे बड़ा हिस्सा है। बैंकों ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों, आवास वित्त कंपनियों तथा सूक्ष्म वित्त कंपनियों के लिए पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की आंशिक ऋण गारंटी योजना के तहत पच्चीस हजार पचपन करोड़ रुपए के पोर्टफोलियो की खरीद को मंजूरी दी है। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत स्पेशल लिक्विडिटी स्कीम ने अच्छी प्रगति की है। केंद्र सरकार ने नए लेबर कोड को लाकर श्रमिकों के हित में एक बड़ा काम किया है। सरकार ने कहा है कि नए लेबर कोड की वजह से पूरे देश में एक जैसी न्यूनतम मजदूरी की व्यवस्था करने में मदद मिल सकती है। इसके साथ ही सभी श्रमिकों को समय पर भुगतान कराने में भी मदद मिलने की उम्मीद है। इस समय न्यूनतम वेतन का फायदा सिर्फ तीस फीसदी श्रमिक उठा पाते हैं। इसके साथ ही सभी मजदूरों की नियुक्ति के लिए अपॉइंटमेंट लेटर भी दिया जाएगा। इसके साथ ही हर एम्प्लॉय का सालाना हेल्थ चेकअप अनिवार्य कर दिया गया है। सरकार ने आत्मनिर्भर कृषि दो हज़ार पच्चीस के राष्ट्रीय लक्ष्य के तहत देश के किसानों को उद्यमी बनाने के साथ साथ भारत को दुनिया के लिए फूड बास्केट बनाने की परिकल्पना की है। सरकार ने दो हज़ार बाईस तक कृषि उत्पादों का निर्यात दोगुना बढ़ाकर साठ अरब डॉलर करने का लक्ष्य रखा है।
आत्मनिर्भर कृषि के लक्ष्यों में तीसरा लक्ष्य कृषि के क्षेत्र में निजी निवेश को बढ़ाकर सौ अरब डॉलर करना है। इसके अलावा कृषि और संबंधित क्षेत्रों में रोजगार और उद्यमिता के अवसर पैदा करने का लक्ष्य रखा गया है ताकि सौ करोड़ रुपए के निवेश पर नौकरियां पैदा हों। उम्मीद है कि सरकार के आत्मनिर्भर अभियान से आने वाले दिनों में देश बहुत सारे आयातित उत्पादों को खुद बनाने की क्षमता विकसित कर सकेगा और न केवल विदेशी मुद्रा का बचाव करेगा बल्कि विदेशी मुद्रा की बहुत बड़ी आमदनी का भी जरिया बन सकेगा। Bureau report, D D news.